नमस्कार दोस्तों आपका हादिक स्वागत है हमारी only airway.com के आज के इस वीडियो में दोस्तों आज एक नया टॉपिक लेकर क्या को इस हमने उपस्तित हुए हैं और दोस्तों हम यह टॉपिक डिस्कस करेंगे डिस्कस करने से पहले आपसे एक बार आगरे जुरूर करना चाह ताकि maximum लोग इस वीडियो का benefit ले सकें लाब ले सकें तो दोस्तों बिना किसी देरी का यह शुरू करते हैं आज का topic दोस्तों आज हम करेले के बारे में डिस्कस करेंगे के क्या फाइदें है खाने के और यह स्वाद में जितना कड़वा है उतने ही ज्यादा इसके फाइद करें इससे आपकी पाचिन क्रिया सही रहती है और आपकी भूग बढ़ती है गठिया में करेले का फाइदा पाया गया है करेले या उसके पत्ते का रस निकाल कर गरम करें फिर उस रस को सूजिन या दर्द वाली जगह पर लगाए आपको निश्चित रूप से इसमें आरा करेले का सेवन करने से आपको कफ में आराम मिलेगा क्योंकि करेले में फॉस्फरोस होता है जिसके कारण आपको कफ की समय से चुटकरा मिलेगा दमा में भी करेला काफी फाइदेवन है इस रोग में नेमित रूप से करेले का सेवन करें अगर आप करेले की सबजी का सेवन क करेले का रस निकाल लें और थोड़ा पानी और चुटकी भर काला नमक मिला लें इसे पीए और आपको निश्यत रूप से आराम मिलना चाहिए मदूमे की बिमारी में करेला कीफ फाइदे मैं है करेले का प्रतिन सेवन करें करेले की सबजी बनाके खाएं या कच्छे करेले का जूस लें ये दोनों ही मदूमे को कंट्रूल करते हैं और दोस्तों इसके अलावा भी करेले के बहुत से फायदे हैं ये डेटेल आप हमारी वेबसाइट onlyrv.com पे जाकर देख सकते हैं आप कोई इंफॉर्मेशन वहां डेटेल में मिल जाएगी तो दोस्तों ये छोटी से एक इंफॉर्मेशन थी आपके लिए करेले के बारे में तो आप भी करेले का सेवन जरू करें ये आपके लिए फायदेमन होगा और अगर आपके कोई question, queries या sessions वगरा हैं वो भी हमारे साथ जरू शेयर करें